हेलो दोस्टाइब लोगा स्वागत है माई चैनल दगे की महुंग में यहां पे हमाई पास में Realme Narzo 50 Pro भाई 20,000 रुपे में 920 टैमेंसिटी वाला प्रोसेसर कौन देता है कौन देता है? Realme देता है भाई लेकिन एक और फोन है भाई यहां पे IQ IQ Z6 Pro भाई Snapdragon 778G 20,000 की अंदर में कौन देता है? IQ देता है तो भाई यहां पे यह दोनों ही वोन आप उसको टकर देते हैं लेकिन यहां पे जो full comparison है आप लोगी demand भी बहुत जादा इसको ले कर गे तो मैंने का कि चलो ले कर के आते हैं यहां पे इन दोनों का फुल comparison जहां पे आपको पताते हैं कि आपके लिए best deal कौन सी रहीगी यहां पे जो मेरे subscriber है उनको तो पतायर होगा कि best deal कौन सी है तो आप लोग ले सकते हैं लेकिन जो नहीं है ना भाई वो लो subscriber बन जाओ आपको भी पता चली जाएगा यहां पे कि आखेकर इन दोनों में से कौन सा फों ज़्यादा बैटर है तो भाई सबस्क्राइब करना बूलना नहीं चलिए now like started with the full comparison, full detailed comparison नहीं पर यह camera से लेगा कि सारी चीजे बात यार होगी चलो फिर time किस बात का पर बात कर रहे हैं, start करते हैं, सबसे पहले guys यहां पे back की बात कर लेते हैं because हम लोग phone purchase करते हैं तो सबसे पहले यहां पे पीछे का ही इससा देखते हैं लेकिन जो IQ है न भाई वो यहां पे frosted design के साथ में आता है और खासकर यह वाला कर भाई लाजवाब है यहां पे और यहां पे यह काफी premium look क्यों जो है न देता है इसका camera का module भी काफी है था अच्छा जो लगता है, real mega तो काफी basic सा होच चुका है लेकिन आपको बता दूँ यहां पे भाईया पीचे से ना smudges इसमें नहीं जो लगेंगे लेकिन इसमें भर-भर के लगेंगे यहां पे आपको scratches भी देखने को नहीं मिलेंगे लेकिन इसमें काफी कम लगेंगे compared to this और इसके साथ साथ में यहां पे 48MP का camera दिया हुआ है, यहां पे 64MP का camera है साथ साथ में बता दूँ भाई, इसके अंदर आपको dual speaker देखने को मिलेंगें लेकिन इसमें dual speaker नहीं है, लेकिन काफी अधर क्रिप्स और clear यहां पर भी sound आता है यहां पे front में अगर हम आजाएं तो front में भी है, यहां पे display इसके अंदर नीचे की जो chin है वो काफी अधर कम है और इसके अंदर जो ऊपर का notch है वो काफी अधर बढ़िया है यहां पे brightness वगर और यहां पे color की quality वगर किसकी जादा अच्छी है वाकिए में यहां पे IQ की जो display है वो इसके सामने थोड़ी सी better जो है निकल करके आती है यहां पे color की मामले में भी, साथी साथ में यहां पे brightness के भी मामले में और इसके अंदर आपको भी 5G band का support देखने को मिलता है और हाँ, एक चीज दोर बता दो, दोनों में ही यहां पे memory expand करने का option नहीं है तो यह चीज को ध्यान में रख करके अपना variant चूज करिएगा साथी साथ में यहां पे दोनों में ही Android 12 out of the box देखने को नहीं मिलता है यह कापी अच्छी बात है इसके बाद आचुके हैं हम लोग यहां पे camera comparison की तरफ तो आपको बता दो भाई यहां पे IQZ6 Pro में आपको 64MP का sensor देखने को मिलता है नार्जो में यहां पे आपको 58MP का sensor देखने को मिलता है काफी लोग यहां पे doubtful है नार्जो की camera abilities को ले करके काफी लोग बुल रहें नहीं अच्छी है तो आई एचरी देख लेते हैं साइड बाई साइड कमपैरिजन ही कर लेंगे और आपको बता देते हैं किसकी ज़्यादा बेटर है फिलाल हमनों ले रहें back camera तो back वाले camera में पहली एक image आप देख जूने सकते हैं यहां पे थोड़ा सा vibrerance रखता है नार्जो 50 pro और वहीं पे जो IQ है वो थोड़ा सा यहां पे natural color रखने की कोशिश करता है नेक्स्ट वाले सीने उसमें हमने देखा भाई यहां पे sharpness खास कर नार्जों में काफी ज़्यादा है यहां पे अगर हम zoom in करें तो आप देख ज़े सकते हैं यहां पे नीची जो flowers पढ़ें हो काफी ज़्यादा शार्पर है तो कई बार भाई उतना अच्छा लगता भी नहीं थोड़ा सा यहां पे soft होना ज़र चाहिए था लेकिन detail के मामले में दोनों यहां पे ठीक टाक है हाँ लेकिन भाई यहां पे IQ के किसी-किसी photos में न मैंने देखा है कि वहां पे थोड़ा सा yellowish tint देखने को मिलता है इसी के ज़स्बात है हमने एक ultra wide angle से camera सा photo लिया दोनों में ही 8 megapixel का ही देखने को मिलता है तो उसके अंदर हमने पाया गिया दोनों ही एक ही जैसे की photos खीचते हैं लेकिन again नार्जो का नीचे की दरफ अगर आप देखेंगे यह flowers अगर काफी अजीव से लगते हैं वही इसका थोड़ा सा फिर भी better लग रहा है इसी के ज़स्बात हमने यहां पे यह वाली image क्लिक करी है यहां पे दोनों ही काफी अच्छा perform करते हैं अगर आप कोई भी photo खीचते हो तो गई जैसे हम यहां पे किसी human object को एड़ करते हैं तो एक चीज मैंने नोटिस करी है जो कि नार्जो में मुझे इसकी वज़े से काफी खराब या लगता है और देखी जैसे मेरी आदी शकल आई तो अगेन यहां पे काफी ज़्यादा natural skin tone उसने रखी है तो भाई human object में फुल शकल आएगी तो भाई यह problem है लेकिन जब portrait में जाएंगी ना फुल शकल के साथ में तो काफी अच्छी image को वो click करता है दिखाता हूँ आपको यह थी भाई हमाई normal image इसी के जबात हमने portrait लिया है तो आप देख जो सकते हैं यहां पे edges वगर को भी देखा अपले हाला कि मुझे ज़्यादा पसंद edges जो है निकल के आई है IQ की as compared to this और यह भी आप देख जो नहीं सकते हैं कि यहां पर भी even details वगर भी भी यह देखा अप वगर आप देखने कैसी आ रही है यहां पर काई इस तोनों में ही आपको same type का ही देखने को मिलेगा कोई बहुत बहुत दा difference है नहीं यहां पर एक और भाई image है देखिए यह वाली image में भी अगर आप देखे portrait shot portrait मे skin tone को काफी यह दा natural रखता है वो मुझे काफी पसंद आय साथी साथ में अगर आप अगेंस असन फोटो खीशने की कोशिश करेंगे तो आप पाएंगे कि भाई यहां पर आईक्यू यहां पर नैचुरल कलर को तो क्लिक करता ही है इवन अगर आप देखेंगे तो यहां पर बैक्ग्राउंड में जो पेड़ वागर है ना उनके भी और ओफर शापनेस् की बात बताई ठी यह आपको नार्जो में देखने को मिलता ही है कई हैं इसके अंदर यहां पर शाइडों के दोंो नहीं काफी ठीक दा। ने geçhte कि करन 이걸 दें सकते कि यहां पे नार्मल जो है lightning outdoor में दोने खीजी जैसा पुरॉमस्नी में घर आप देखेंके तो सेम टाइब की परॉइमस दीटने को मिलें की और आई humour इसके बाद ग्रहिज के करें च्रुण वीडियो में हमें देखने को मिलता है कि जो बैक वाला कैमरा है ना उसमें न 4K में यहां पे stabilization को option देखने को मिलता है IQ में और वो वाकिये में काफी अच्छा work जोए करता है वहीं पे बैया जो रियल मी नार्जो है ना वो थोड़ा सा भाई यहां पे ना थोड़ा सा वाइडर एंगल से लेता है लेकिन हाला कि दोनों में ही जो यहां पे होनी ही है चाहिए तो अभी मैं speed test यहां पे कर मैं रहा था IQ और नार्जो का तो speed test अगर हमने करया लिया है उसके अंदर हमने देखा है कि वाई-पाई के इंटेनेट डाउड़ोडिंग हर बार हमेशा होती है कि जिसकी स्टोरेज टेस्ट में ज्यादा स्कोर्स आते हैं वही फोन परफॉर्म करता तो इस बार हमें वैसा ही देखने को मिला यहां पर एप ओपनिंग बात करें आपको पता ही नार्जो में भाई यहां पर पाट जीबी की वर्चुल रएं मिलती है और यहां पर आई-क्यू में चार जीबी की लेकिन वर्चुल रैम रियल लाइफ में कितना जदा फायदे मंद होता है इसका एक एक एक्जांपल आपको नह देता हूं यहां पर रैम मेलेजमेंट टेस्ट हमने किया जो भी हमने एप्लिकेशन ओपन करके रखी थी सारी एप्लिकेशन दोनों ही फोन में ओपन थी लेगिन सिवाए दो एप्लिकेशन के शॉपिंग वाली एप्लिकेशन एमाज़न और फ्लिपकाड यह भाई नार्जो में हो चुकी थी खैर यहां पर आईक्यू में फिलहाल अभी भी खुली थी इसके ना साथ ही साथ में गीक बेंच की स्कूर के कमपैजन भी अगर आप करेंगे तो उसमें भी आपको देखने को मिलेगा यहां पे दोनों ही एक ही जैसा परफॉर्म करतें कोई बहुत ज़र डिफरेंस है नही है अगर आपने नहीं देखी है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूगा वहां से जाकर आप चेक आउट न करिएगा हर मामले में यहां पर आईक्यू में ही टेस्ट में काफी बढ़ी है परफॉर्म किया तो यहां पर देखने को नहीं मिलेगी लेकिन परफ किसी एक को चुनना बहुत ज़्यार होगा मेरे लिए especially because यहां पर नार्जो भी काफी अच्छी किमिंग करता है मैंने PUBG test किया हुआ उसका वो भी मैं बहुत ही यल्दी लेकर के आ रहा हूं लेकिन overall यहां पर बैलेंस परफॉर्मस आपको देखने को मिलेगी तो अगर एक प यहां पर नार्जो मैंने दोने फोन को मैंने यूज किया है अपने डेली ड्राइवर फॉर मोर थैन तो तू तू त्री रेच्ट तो उसमें हमें देखने को जो मिला मैंने वह आपको बता दिया खैब इन सब के बाद में अगर किसी फोन को आपको चुनना होगा तो भाई क तो यह clear verdict देता नहीं है, पर मैं यहाँ पर हमेशा न देता आया हूँ, तो यहाँ पर मैं IQZ6 Pro को ही चूस में करता, Realme Narzo 50 Pro के उपर अगर दोनों ही सेम प्राइस पे आए तो.